हेलो दोस्तों, welcome to ShortCut INFORMATION. राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष Lalu yadav की सोमवार को Kidney का ट्रांसप्लांट हुआ और Kidney डोनर कोई और नहीं बल्कि उनकी बेटी rohini acharya है। Kidney transplant के बाद दोनों को होश आ गया है और वह स्वस्थ भी लग रहे हैं। तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि kidney transplant होता कैसे है? Kidney transplant के पूरे प्रोसेस में सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन होता है लिविंग डोनर और उसकी सेफ्टी का खास ध्यान रखा जाता है। डोनर को कई टेस्ट से गुजरना पड़ता है और कोई भी टेस्ट का रिजल्ट गलत आने से डोनर Kidney नहीं डोनेट कर सकता है। हम जानते हैं कि हमारे शरीर में दो Kidney होती है और एक स्वस्थ व्यक्ति दोनों में से कोई भी Kidney को डोनेट कर सकता है। फिर भी डोनर को रेनोग्राम नाम के एक टेस्ट से गुजरना पड़ता है, जिसमें डोनर की Kidney के स्प्लिट फंक्शन को देखा जाता है और इस टेस्ट के आधार पर जो Kidney सबसे अच्छी फंक्शन करती है उसे डोनर के पास रहने दिया जाता है और दूसरी Kidney को डोनेट के लिए चुना जाता है। डोनर की एक Kidney डोनेट हो जाने के बाद बची Kidney को कॉम्पेंसेटरी हाइपरट्रोफी नाम की एक प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, जिसमें बची हुई Kidney का साइज बढ़ जाता है और वह दूसरी Kidney का काम भी संभाल लेती है। इस पूरे प्रोसेस को होने में दो से तीन हफ्ते का टाइम लगता है। तो ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।